क्या विपक्ष का मोर्चा अब स्टालिन सभालेंगे नितीश कुमार ममता बैनर जी राहुल गांधी के बाद क्या अब विपक्षी मोरचा को स्टालिन एक करेंगे 2014 से पहले क्या होगा विपक्ष का बात करेंगे इस वीडियो में नमस्कार मिया नामे स्वर्ण और आप देख रहे हैं अनकट लोगसबा जुनाव से पहले विपक्षी एक्ता की बाद जो है वो सब जगा चल रही है ये भी सवाल उठ रहे हैं कि ओपोजिशन को लीट कौन करेगा पहले तो नितीश कुमार का नाम सामने आ रहा था फिर ममता बैनरजी फिर उसके बाद तेलंगाना के मुख्यमंदरी केसी आर का केसी आर ने तो अपनी पार्टी का नाम ट्यारिस तेलंगाना राष्टर सिमीती से भारत राष्टर सिमीती कर दिया लेकिन अब वो भी विपक्ष के चहरे की तरह नहीं दिख रहे हैं लेकिन मानहानी के मामले के बाद से राहुल गांधी की संसत की जो सदस्यता है वो चली गई है तो अब वो विपक्ष का चहरा नहीं बन सकते हैं लेकिन अब ऐसा नजर आ रहा है कि M.K. स्टैलिन विपक्ष को लीट कर सकते हैं लेकिन फिर सवाल ये आता है कि क्या ये देश एक South Indian leader को opposition का चेहरे की तरह accept करेगा। तो पहले पूरा का पूरा मामला क्या है वो समझ लेते हैं। तो 3 April को DMK अध्यक्ष MK Stalin ने 20 दलों के नेताओं के साथ मीटिंग की। लोकसभा चुनाओं से पहले DMK ने विपक्ष को एक करने की ये दूसरी बार कोशिश की है। इससे पहले Stalin के 70 जनम दिन पर एक मार्च को चेहरे में हुए समारों में विपक्ष के नेता एक जुठ हुए थे। हलाकि मीडिया से बात करते हुए DMK का ये कहना है कि ये मीटिंग एक गैर राजनेतिक मीटिंग है। लेकिन हम सब ये तो जानते ही है कि नेताओं के लिए कुई भी इविट गैर राजनेतिक नहीं होता है। लेकिन वहीं पॉलिटिकल एक्सपोर्ट का ये मानना है कि ये ऐसे इवेंट विपक्ष को एक करने के लिए किया जा रहा है। और तैयारी जो है वो 2024 की है। लेकिन DMK का कहना है कि ये मीटिंग न्याय आंदोलन को ले जाने के लिए किया जा रहा है। लेकिन लास्ट टाइम भी जब पूरा विपक्ष एकजुट हुआ था उसे 2024 की तैयारी को लेकर देखा जा रहा था। उस टाइम भी स्टालिन ने ये कहा था कि पूरे विपक्ष को BJP सरकार के खिलाफ होने की जरूरत है। उस टाइम एमके स्टालिन ने ये भी कहा था कि भारत में एक विशाल राजनेतिक मंज की जो है वो शुरुआत हो रही है। अब सवाल ये आता है कि क्या लोगसभा चुनाओ में ओपोजिशन का चहरा एमके स्टालिन बनेगे और क्या एक साउथ इंडियन लीडर को वो एक्सेप्टेंस मिल पाएगी। नौर्थ इंडिया में यूपी बिहार जैसे राज्य हैं जहां लोगसभा की सीटें काफी जादा हैं तभी तो लोगसभा चुनाओ में जो इनका इंफ्लूएंस है और जो डॉमिनेंस है वो काफी जादा है। भूल गांधी की सदस्तिता जाने के बाद वो भी विपक्षी एकता में एक दिखे। तो विपक्ष चुनाओ से पहले एकजुट होने की पूरी कोशिश कर रहा है। अब ये कितना सफल हो पाएगा या नहीं वो तो आगे आने वाला टाइम ही बताएगा। खेर जो भी होगा हम आपको अपडेट देते रहेंगे जुड़े रहें अनकट के साथ। इसके साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें अनकट को। झाल